अगर आप अपने लिए, अपने लव्ड वंस के लिए एक्यूरेट प्रेडिक्शंस करना चाहते हैं और आपके मन में बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, बहुत सारे सवाल आ रहे हैं जिनके जवाब आपको नहीं मिल पा रहे हैं, watch my free training program जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए अप्रैल 2024 की लव टैरो रीडिंग। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अप्रैल मंथ में आपके Partner की आपके लिए इस Relationship के लिए क्या एनर्जीज रहेंगी, फाइनली अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है, कौन सी छोटी छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप अप्रैल मंथ की एनर्जीज को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं अप्रैल 2024 की लव टैरो रीडिंग। तो चलिए Sagittarius आप लोगों के लिए देखें कि अप्रैल 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं King of Wands reverse and acting cold. और ये कार्ड्स कहते हैं कि कुछ टाइम से अप्रैल स्टार्टिंग में उतना एक एंथुजियाज्म, उतना एक एक्साइटमेंट Partner को लेकर, इस Relationship को लेकर आप नहीं महसूस कर रहे हैं। अब देखिए जनरल रीडिंग है, सब Sagittarius के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन ये दोनों ही कार्ड्स कहीं बहुत कोल्ड तरीके से बिहेव करने की बात करते हैं, कहीं बहुत एक कोल्ड एटीट्यूड आपकी तरफ से रहने की बात करते हैं। और देखिए कहीं किंग ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स के कार्ड को देखें तो हो सकता है कि मन ही मन बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली आप चीज़ों को डील तो करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, आप एक्शन इनिशिएटिव्स लेना तो चाह रहे हैं, नहीं ले पा रहे हैं। या फिर कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आपको ऐसे लग रहा है बस बहुत हो गया, अब आप अपनी तरफ से कुछ भी इनिशिएट नहीं करना चाह रहे हैं, आप Partner की तरफ से ऐसी ही एनर्जीज चाहते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए जो भी एक दो चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने आपको कहा, सब Sagittarius के लिए यहाँ पे डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन फिर से कहूँगी कुछ टाइम से ये अप्रैल स्टार्टिंग में बहुत एक कोल्ड बिहेवियर, एटीट्यूड आपका रहता हुआ दिख रहा है। एंड मिड अप्रैल के लिए एट ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है, या तो पीछे आपने बहुत एफर्ट किया इस Relationship को लेकर, Partner को लेकर, और मिड अप्रैल में आपको ऐसा लग रहा है कि बस अब और एफर्ट नहीं कर सकते हैं और ज़्यादा आप मेहनत नहीं करना चाह रहे हैं क्योंकि आपको पीछे रिजल्ट नहीं मिले जो आप चाह रहे थे, आपको वो आउटकम नहीं मिला जो आप चाह रहे थे। और कुछ के लिए हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा अपने प्रोफेशनल फ्रंट में अपने करियर पे फोकस करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। और देखिए जो भी सरफेस लेवल के लिए हो, डीपर लेवल के लिए ट्रैकिंग लोकेशन का कार्ड कहता है कि आप कहीं अपने Partner को ऑब्जर्व कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा आप इस चीज़ पे टेंशन दे रहे हैं, वो कहाँ जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं। देखिए ट्रैकिंग लोकेशन का कार्ड उनकी मूवमेंट को ट्रैक करने की बात करता है, यानी कि वो क्या कर रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, इस पे आप काफ़ी ध्यान मन ही मन देते हुए दिख रहे हैं। सरफेस लेवल के लिए फिर से कहूँगी कि उतना एक एफर्ट, इनिशिएटिव, एक्शन नहीं ले रहे हैं, उतना ज़्यादा आप फोकस नहीं कर रहे हैं। एंड एंड अप्रैल के लिए the fool and taking notes के कार्ड सिमिलर सी एनर्जीज की बात करते हैं। मन ही मन के लिए टेकिंग नोट्स का कार्ड अगेन इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि आप उनकी पूरी एक्टिविटी पे नज़र रख रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं, वो कहाँ जा रहे हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए आप ऐसा उनको दिखा सकते हैं कि आपको कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, आपको बिल्कुल परवाह नहीं है, आप बिल्कुल भी कंसर्न नहीं हैं कि उनकी लाइफ में क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, और कहीं आप इन the moment में रहना चाह रहे हैं। ना तो आपको कमिटमेंट चाहिए, ना ही आपको लॉन्ग टर्म चाहिए, आप सिर्फ और सिर्फ प्रेजेंट मोमेंट पे फोकस करना चाह रहे हैं। अब देखिए, कुछ Sagittarius की लिटरली ऐसी एनर्जीज हो सकती हैं जहां पर आप बिल्कुल भी कमिटमेंट लॉन्ग टर्म नहीं चाहते हुए दिख रहे हैं। आपके लिए आपकी फ्रीडम, आपका एक स्पेस बहुत इंपॉर्टेंट रह रही है और आप गोइंग विद the flow वाली एनर्जीज में रह रहे हैं, जहां पे जो चीज़ें जैसे आ रही हैं वैसे ही लेते जा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है, फिर से मैं कहूँगी आप जेन्युइनली ऐसा महसूस कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है आप अपने Partner को ऐसा दिखा रहे हैं, लेकिन डीपर लेवल के लिए या फिर मन ही मन आप काफ़ी कंसर्न्ड हैं, आपको फ़र्क पड़ता है कि वो कहाँ जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, आपके साथ कैसा बिहेव कर रहे हैं। तो देखिए, जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर कर सकता है। अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके Partner के लिए सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है लेट नाइट स्क्रॉलिंग, और ये कार्ड कहता है कि आपके Partner को हो सकता है कुछ टाइम से अप्रैल स्टार्टिंग में रात को अच्छे से नींद नहीं आ रही है, वो देर रात तक जाग रहे हैं, अपने फ़ोन पे सोशल मीडिया में एक्टिव रह रहे हैं, सोशल मीडिया को स्क्रॉल कर रहे हैं। एंड देखिए यहाँ पर सब Sagittarius के Partner के लिए डिफरेंट रीजन रहेंगे, लेकिन सरफेस लेवल के लिए टेन ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक फ्रेश स्टार्ट वो अपनी पर्सनल लाइफ में या इस Relationship में करना चाह रहे हैं। अब देखिए फिर से ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सब Sagittarius के Partner के लिए डिफर करेगा। कुछ Sagittarius के Partner के लिए हो सकता है कुछ भी इश्यूज, मसले आप दोनों के बीच में रह रहे हैं, उनको एंड करके आपके साथ एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं, पुरानी सारी ही बातों को let go करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि उनके बिहेवियर, उनके एटीट्यूड में अगर कोई मसला है तो उसको एंड करके आपके साथ एक नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं। इक्का दुक्का के लिए हो सकता है कि इस Relationship को एंड करना चाह रहे हैं। देखिए मंथली रीडिंग है तो बहुत बड़ी कोई चीज़ नहीं होगी, मेरे पास कोई ऐसा खास ब्रेकअप का कार्ड भी नहीं है, तो मैं नहीं कहूँगी कि ऐसा उनकी तरफ से रह रहा है। कभी कभी सिर्फ एक सोच रहती है, कभी कभी सिर्फ उस एनर्जी में हम रहते हैं कि जो चाहते हैं वो तो हो नहीं रहा है, चलो भाई चीज़ों को ख़त्म करो। तो ऐसा एक सोच रखना, चाहना मतलब ये नहीं होता है कि ऐसा हो ही रहा है। तो कुछ इस तरीके की एनर्जीज़ हैं और ये बहुत ही कम Sagittarius के लिए रहता हुआ दिख रहा है।
क्योंकि देखिए मिड अप्रैल के लिए स्वीट मैसेजेस का कार्ड कहता है वो आपको मैसेजेस करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। अब फिर से देखिए जनरल रीडिंग है तो हम बहुत स्पेसिफिकली नहीं कह सकते, बट डेफिनेटली मन ही मन बहुत एक स्वीट सी फीलिंग आपके लिए उनके मन में रहती हुई दिख रही है। बहुत एक प्यारे प्यारे Love वाले मैसेजेस आपको करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है फिर से मैं कहूँगी चाह रहे हैं। सरफेस लेवल के लिए क्वीन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि काफ़ी इमोशनल, काफ़ी सेंटिमेंटल हो रहे हैं, कहीं थोड़े से सेंसिटिव भी हो रहे हैं, उनके मूड स्विंग्स भी हो सकते हैं, कभी बहुत ग्रेट फील कर रहे हैं, कभी इमोशनली बहुत लो फील कर रहे हैं। और ऐसे में जो भी वो कहना चाहते हैं वो एक्सप्रेस आपको करना चाह रहे हैं। I don't know कि वो कहते हैं, आपको मैसेजेस करते हैं, नहीं करते हैं, बट ऐसा चाहते हुए ज़रूर दिख रहे हैं। एंड कहीं एंड अप्रैल के लिए एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि एक मूवमेंट, एक शिफ्ट, एक स्पीड उनकी एनर्जी में आ रही है। जो भी वो चाह रहे हैं इस Relationship में उसी से रिलेटेड एक्शन इनिशिएटिव बहुत स्पीड से लेते हुए दिख रहे हैं। और देखिए इस स्पीड की वजह से, इस एक इम्पल्सिव एक्शन इनिशिएटिव की वजह से डीपर लेवल के लिए उनको स्ट्रेस भी हो रहा है, टेंशन भी हो रही है। फिर से कहूँगी कि ये जनरल रीडिंग है तो सब Sagittarius के Partner के लिए एक्शन इनिशिएटिव्स डिफर करेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि हमने देखा छोटे मोटे इश्यूज इस Relationship में चल रहे हैं, उसको रिजॉल्व करने के लिए अपनी तरफ से एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाह रहे हैं, ले रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि अगर ये लॉन्ग डिस्टेंस Relationship है, ट्रैवल कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, या फिर सोशल मीडिया पे या मैसेजेस के थ्रू आपसे कनेक्ट कर रहे हैं। और देखिए इसके पीछे का रीज़न हो सकता है कि किसी चीज़ को लेकर स्ट्रेस महसूस कर रहे हैं, या फिर ऐसा करते हुए डीपर लेवल के लिए उनको एंग्जाइटी और स्ट्रेस हो रहा है। और अब देखते हैं Sagittarius की अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए सबसे पहला कार्ड है फोर ऑफ सोर्ड्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि कहीं अप्रैल स्टार्टिंग में आप दोनों के बीच में कुछ खास नहीं होता हुआ दिख रहा है। और आप दोनों के कार्ड्स देखें तो आप लोगों की भी एनर्जीज ऐसी नहीं हैं जहाँ पे एक दूसरे से इंटरैक्ट कर रहे हों। अब देखिए ये जनरल रीडिंग होती है तो किस लेवल पे आप लोगों के बीच में नहीं हो रहा है ये सबके लिए डिफर करेगा। अगर आप लोगों के बीच में पीछे आर्ग्यूमेंट हुई है तो हो सकता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बिल्कुल ही विड्रॉ कर लें, बिल्कुल ही बातचीत ना करें। और अगर आप लोग Married हैं तो हो सकता है कि ये कोल्ड वॉर वाली एनर्जीज हैं जहाँ पर फिजिकल लेवल पे जो भी बातचीत रिक्वायर्ड है वो हो रही है, लेकिन डीपर लेवल के लिए वो वार्मथ, वो एक्साइटमेंट, वो एनर्जी लेवल्स कहीं नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। तो देखिए जो दो चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने आपको कहा सबके लिए डिफरेंट लेवल्स पे हो सकता है कि एक्टिविटी, बातचीत नहीं हो रही, या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ जितनी आपकी नॉर्मली बातचीत होती है उससे काफ़ी कम कुछ टाइम से अप्रैल स्टार्टिंग में बातचीत आप लोगों के बीच में रहती हुई दिख रही है। यानी कि अगर पहले ही थोड़ी बहुत होती है तो बिल्कुल ही नहीं रहेगी, अगर काफ़ी ज़्यादा होती है तो उससे थोड़ी कम होती हुई दिख रही है। तो इस तरीके से चीज़ें रह रही हैं।
एंड इसके बावजूद आप दोनों ही एक दूसरे के लिए मन ही मन काफ़ी प्यार मोहब्बत महसूस करते हुए दिख रहे हैं। स्टिल not over you का कार्ड कहता है कि जो भी इश्यूज मसले अगर रह रहे हैं वो कहीं आप दोनों को ही एक दूसरे से दूर नहीं कर पा रहे हैं। एक्चुअली दूर नहीं कर पा रहे हैं is not the right word, मतलब आप दोनों के मन में एक दूसरे के लिए प्यार कम नहीं कर पा रहे हैं। This is the exact thing. And इसीलिए शायद मिड अप्रैल के लिए the sun reverse का कार्ड कहता है कि कहीं इस एक बैक सीट वाली एनर्जी से आप दोनों ही बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। थोड़ी सी हलचल, थोड़ी सी बातचीत, थोड़ी सी इंटरेक्शन हो रही है, कहीं एक दूसरे से कनेक्ट कर रहे हैं और एक हैप्पीनेस जॉय वाली भी फीलिंग रहती हुई दिख रही है, लेकिन साथ ही साथ मिसिंग एनर्जीज भी रहती हुई दिख रही हैं क्योंकि यहाँ पे सन का कार्ड रिवर्स है। एंड बॉइलिंग पॉइंट का कार्ड कहता है कि मिड अप्रैल में आप दोनों को लग सकता है कि उस पॉइंट पे, उस मकाम पे पहुंच गए हैं कि और ज़्यादा कंटेन नहीं कर पा रहे हैं और शायद इसीलिए देखिए आप दोनों एक दूसरे से कनेक्ट कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं। हालांकि देखिए कुछ मिसिंग फीलिंग रहती हुई दिख रही है, एक 100% आप दोनों की एनर्जीज नहीं रहती हुई दिख रही हैं, लेकिन जिस भी लेवल पे आप अप्रैल स्टार्टिंग में थे उससे काफ़ी बेटर एंड अप्रैल में चीज़ें, सॉरी मिड अप्रैल में चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं। एंड सेंडिंग you love का कार्ड कहता है मन ही मन आप दोनों ही एक दूसरे के लिए बहुत प्यार महसूस कर रहे हैं और शायद एक्सप्रेस भी करना चाहते हैं, एक दूसरे को मैसेजेस के थ्रू बताना भी चाहते हैं, लेकिन और हो सकता है बता भी रहे हों, लेकिन सरफेस लेवल के लिए स्टार रिवर्स का कार्ड कहता है कि थोड़ा सा एक नेगेटिव एनर्जीज हैं या फिर उम्मीद खोते हुए दिख रहे हैं, कहीं होप खोते हुए दिख रहे हैं। Hopeless is not the right word क्योंकि होपलेस तो बहुत ही एक एक्सट्रीम एनर्जीज हो जाती हैं। मैं ऐसा कह सकती हूँ जैसे कि उम्मीद आपको किसी चीज़ के लिए खो रही है, एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड रह रहा है, एक डायरेक्शन नहीं अच्छे से देख पा रहे हैं कि कैसे चीज़ों को आगे बढ़ाएं। तो यहाँ पर अगर आप थोड़ी सी भी क्लैरिटी लाते हैं, थोड़ा सा भी एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रखते हैं, तो कहीं चीज़ों को काफ़ी हद तक बेहतर कर पाएंगे। तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए अप्रैल 2024 की लव Tarot रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।